हिमाचन में हू रहे उपचुनाव में छे में से तीन विधान सभाक शित्रों में उमीदवारों की किस्मत का फैसला महिला इंगी। सुजानपूर, बड़सर और लाहसपीती में महिला मतदाताओं की संख्या पुर्षों के मुकाबले ज़्यादा है। सुजानपूर में 1,982, बड़सर में 1,472 और लाहसपीती में पुर्षों के मुकाबले 49 महिला वोटर अधिक है। लोकसभा के साथ साथ धरमशाला सुजानपूर, लाहसपीती, बड़सर, गग्रेट और कुटलेहड में उपचुनाव होना है। चेह विधानसभाक्षेत्रों में होने वाले उपचुनाव में कुल 4,48,110 मतदाता अपने नुमाइंदों का चैन करेंगे। सुजानपूर विधानसभाक्षेत्र में कुल 76,943 मतदाता है। इनमें पूरुष मतदाता 36,449 और महिलाओं की संख्या 38,421 है। बड़सर विधानसभाक्षेत्र में कुल 88,445 मतदाता है। इनमें 42,538 पूरुष और 44,010 महिला मतदाता है। इसी तरह विधानसभाक्षेत्र लाहलसपीती में भी महिला मतदाता अधिक है। यहां कुल 25,737 मतदाताओं में से 12,549 महिलाएं हैं जबकि पूरुष 12,500 है। धरमशाला में 84,074 गगरेट में 84,975 और कुटलेहड में 87,936 मतदाता है। इन्विधानसभाक्षेत्रों में महिलाओं की अपिक्षा पूरुष मतदाताओं की संख्या अधिक है। 18 और 19 वर्ष आयूवर्ग के युवा मतदाता सबसे अधिक बड़सर और सुजानपूर में है। बड़सर में 2,197 और सुजानपूर में 2,086 युवा मतदाता उपचुनाओं में वोट डालेंगे। इसी तरह धरमशाला में 1,333, लहाजपीती में 770, गगरेट में 1,697 और कुटलेहड में 1,919 युवा मतदाता है।